गुद मॉरिंग श्टूड़न स्टांडर फिफ्थ मैक्स चैप्टर टू सेप्स एंगल्स हमने पेड नमबर सिष्टी से ट्वेंटी एक तक देखा उसमें आज हम आके देखते हैं एंगल एंड टाइम टाइम के अंदर भी एंगल होता हैं तो दो लड़किया बात कर रही है जिन्नत ने कहा कि तुमारी वाज में डीजिट तो है नहीं तुम कैसे टाइम रीड करती हो आई जस्ट सीद एंगल उसने कहा कि मैं एंगल के हिसाब से टाइम देखती हूँ see when the hands make a right angle जब hands जो होते है पॉच के अंदर right angle बनाते हैं तो I know it's a nine o'clock तो मैं क्या समद्ती हूँ? nine o'clock इक सतरब से right angle बनाता है hands तो क्या वो समद्ती है? कितने बजे होगे? nine o'clock there are many times in the day when the hands of a clock mark make a right angle now you draw some more आपको क्या करना है यहाँ clock दी होई है उसमें आपको right angle बनाना है तो यहाँ nine बनाया है right angle उसी तरह कौन से बनेंगे तो देखते हैं तो यहाँ देखो three से करेंगे तो यह भी क्या बनेगा right angle फिर इस तरह से साड़े दिन बनाएंगे तो भी कितने बनेंगे right angle और ten और two के उपर लएगे चाहेंगे तो भी यह लाकार होगा तो यह भी क्या बनेगा right angle तो यहाँ हमे right angle बनाने थे तो वो हमने बनाए अब आगे देखो write what kind of angle made by the hands at this time also write the time आपको यहाँ क्या करना है कौन सा एंगल बनाया है वो लिखना है और time भी लिखना है तो चलो देखते हैं तो यहाँ देखो यहाँ कौन सा एंगल बनेगा very good less than a right angle और कितने बज़े है seven twenty five चलो यहाँ कौन सा एंगल बनेगा more than a right angle ज्यादा है ninety से यानि more than a right angle और कितने बज़े है three forty अब आगे देखो यहाँ भी भी क्या है ज्यादा है ninety से यानि more than a right angle अब देखो कितने बज़े हैं वो भी लिखना है nine ten अब यहाँ पे भी देखो यह भी ज्यादा है ninety से तो यह भी क्या होगा more than a right angle तो कितने बज़े है nine twenty five यहाँ में पे देखो कम है ninety से कम है यानि place tena right angle एंगल और ten बज़े हैं अब देखो though the hands of a clock when they make an angle which is less than a right angle आपको यहां लेज देन राइट एंगल बनाने है और टाइम लिखना है तो चलो हम बनाते हैं तो वन टैन मिनिट्स वन ओकलॉक टैन मिनिट्स चलो दूसरा बनाते हैं तो एल थर्टी तो आईव थर्टी तो यह हुआ नेज देने राइट एंगल आगे दिको दिग्ग्री ग्लग क्या है दिग्री ग्लोक अप्पू एन किट्टू आर प्लेइग कैरमबोड अप्पू एन किट्टू क्या कर रहे हैं कैरमबोड खेल रहे हैं अप्पू hit the striker अप्पू क्या कर रहा है? striker को मार रहा है Comes back at some angle जब मारेगा तब क्या होगा? एंगल बनेगा वापिस आएगा तो क्या बनेगा? एंगल In the picture, three points A, B, C, R, So Draw a line to show From which point किट्टू should hit to get the queen यहाँ आपको बताना है कि यहाँ तीन point दिये हो तो किट्टू कहां से मारेगा? striker को तो वो यहाँ कीम में जाएगा तो देखो यहाँ A से हम करेंगे तो सिद्धा यहाँ कीम में जाएगा तो यहाँ B से देगा तो होगा नहीं, C से भी होगा यहाँ कौन से में जाएगा? A से Queen होगा कौन से आएगा? A से If you want, you can measure the angle in the degrees using a degree clock Degree is the return as तो यहाँ कौन सा एंगल बना? Lace देना Right एंगल कौन सा बना? Lace देना Right एंगल और कितने डिग्री बनती है तो वो हमें प्रोटेक्टर की मदद से करना है अब यहाँ देखो अब यहाँ and activity दी है activity making a degree clock तो cut a circle out of paper आपको cut करना है paper circle में fold it into half half करना है fold करना है fold it once again into the quarter फिर से quarter में fold करना है fold it once more फिर से fold करो open the paper you will see lines like this तो आप जब open करोगे तो इस तरह से line पड़ेगी fold किया जब open करोगे तो इस तरह से क्या होगा line बनेगी now mark 0 45, 90 and 180 as so तो आपको यहां mark करना है तो बीच में क्या होगा वो तो हमने समझाया हुआ कि L बनता है तो वो क्या होता है 90 होता है उसका आधा कितना होगा 45 और कहां से सुरू होगा starting 0 से 90 का double करोगे तो 180 होगा paste it on old card तो आपको यहां card के उपर इस तरह से करना है from the center draw one hand आपको क्या करता है center में hand बनाना है make a red hand with a thick paper and fix it to the center with a drawing pin आपको pin क्या करना है एक thick paper से hand बनाने है और red color का hand बनाना है और वहाँ आपको pin से fit कर देना है बीच में so that it's a free to move आप move कर सको यह घुमा सको इस तरह से आपको fit करना है hand जो है वह इस तरह से pin से fit करो की वह move हो सके your degree clock is ready यह clock आपकी ready हो गए use your degree clock to measure the right angle of your pencil तो यह degree बनाई तो यहां जो बना है right angle तो वह कितने का होगा अमने सिखाया होगा है 90 degree का कितने का होगा 90 degree का can you guess how many degrees is the angle which is यहां यहां आपको guess करना है डिगरी कितनी होती है तो 90 is cold and right angle 90 है वह क्या है right angle है तो one half of a right angle तो उसका अधावा कितना होगा तो आपको क्या करना है 90 को 2 से divide करो 90 को 2 से divide करते है इस तरह से तो 2 वन जा 2 2 2 4 2 3 जा 6 2 4 जा 8 तो क्या आएगा 1 0 और 5 तो कितना आया 45 तो उसका अधा कितना होगा 45 और उसका वन थर्ड बाग करना है वन थर्ड ओफ right angle तो उसरा तीसरा कितना होगा अधावाद वन थर्ड तो 90 का वन थर्ड बाग करो तो क्या करेंगे 3 से divide करेंगे 90 को किस से divide करेंगे 3 से तो 3 से divide करो तो 3 2 जा 6 3 आएगा 3 जा 9 0 0 तो 30 भाग होगा थर्ड बाग कितना होगा उसका तीसरा बाग कितना होगा 30 90 का तीसरा बाग कितना होगा 30 अब क्या करा है 2 ताइमस ओफ right angle तो 2 ताइमस जो right angle है उसको 2 ताइमस करना है तो 92 ताइमस आया यानि 2 से multiplication करना है क्या गना है 2 से multiplication तो 90 इंटू 2 करो यानि 180 180 अब देखो आगे एंगल इंगल इंद पेपर ऑफ एरोप्लेन एरोप्लेन बनाना पेपर से सिखाया हुआ है टेक स्क्वेर से टोप पेपर आपको क्या करना है स्क्वेर सीट लेनी है पेपर की फोलड करना है आपको पेपर में उपर फोल्ड किया वहाँ पी और निचे निखना है फोल्ड दः ग्रीन ट्राइंगल सधेयटर पी टरच क्यू तो आपको उपर से पी बाला जो ग्रीन कलर का बाग है वो नीचे क्यू को टरच करना है फोल्ड दव टौप टू कोर्नर और दीस रेक्तेंगल एलां दरटेड लाइन आपको क्या करना है जो fold किया वहाँ से दो corner में आपको two line बना देनी है top से नीचे तक क्या करना है दो line करनी है your paper will look like this there is a small triangle तो उसका look क्या बनेगा small triangle जैसा which in picture which has a fold up तो फिर क्या करना है उसको fold करना है corner में से क्या करनेंगे fold turn it over आपको फिर turn करना है and fold it half along the dotted line फिर क्या करना है turn करना है और फिर बीच में क्या बना देनी है dotted line now to make a wing fold the yellow edge over the red edge आपको क्या करना है fold किया फिर उसको दूसरी बार fold करना है और line बनानी है red और yellow अपने पहली बार fold किया तो yellow line और दूसरी line बनानी है red color गी turn it and do you some on the other side आपको फिर फिर टॉन कर देना है और फिर उसको छोड़ना है दूसरी साइड से your plane is ready to fly आप फिर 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 कर सब होगे how well does it fly तो जब फिर फिर करोगे तो क्या होगा find the angles 45 and 90 when you open your plane तो आपको ओपन करके लेखना है कि एंगल बना हुआ है 45 और 90 का है अब आगे एंगल मित योगा अब योगा हम जब योगा करते है आसन करते है तो भी एंगल बनता है रह्मत इसर डूइंग योगा रह्मत क्या कर रहा है योगा कर रहा है these are the picture of different आसन तो क्या कर रहा है different प्रकार के आसन कर रहा है he does everyday हर रोज करता है तो देखू या estimate the measure of many angles as you can make by the different parts of body while doing आसन आसन से हमारे body में भी आइंगल बनते है तो याँ देखो इस तरह से खड़ा है तो क्या बना 90 का right angle एलाकार का यह आसन किया है तो क्या बनता है right angle फिर यहाँ देखो तो क्या बनेगा 90 से कम है तो less than यहाँ बेभी यहाँ बेभी नाइटी से ज्यादा है यानि more than right angle यह बी क्या है 90 से ज्यादा है यानि more than right angle यह बी ज्यादा है तो more than right angle यह कम है यानि less than a right एंगल थैंक यू